देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने 29 के 29 लोकसभा सीटें जीतकर ऐतिहासिक विजय प्राप्त की है। तो ये जनता का जो पत्र है जीतू पटवारी के खिलाफ और कांग्रेस के खिलाफ, क्या ये आलाकमान नहीं समझ पा रहा क्या? लाखों कार्यकर्ता जो पिछले लोकसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी में आए जीतू पटवारी के रहते हुए, क्या वो एक विरोध का पत्र नहीं था?
Madhya Pradesh Congress में प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी के खिलाफ बगावत खुलकर सामने आ गई है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी तक ये जो बगावत है या ये कहना चाहिए जीतू पटवारी से नाराजगी है, ये जा चुकी है।
कि जब आप उनको मुद्दे समझा रहे हैं, मुद्दे समझना नहीं चाहते हैं, वो कहते हैं जो मैं कह रहा हूँ वही सही है पूरा, ये अहंकार हो गया। दूसरा ये है कि जैसे मान लीजिए हम लोग जो पचास के ऊपर की उम्र वाले कहते हैं पुरानी पत्तियां झड़ गई आपकी, अब नई पत्तियों को मौका होना चाहिए।
मध्य प्रदेश कांग्रेस में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी के खिलाफ लोग खुलकर सामने आ रहे हैं। हालात ये है कि मल्लिकार्जुन खड़गे से लेकर सोनिया गांधी तक पत्र लिखकर जीतू को पद से हटाने की मांग की जा रही है। बीजेपी नेता आशीष अग्रवाल जी से हम बात करेंगे। सर, एक पत्र सामने आया है जिसमें खड़गे, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी, राहुल गांधी सबको कोट करके लिखा गया है कि जीतू पटवारी अहंकारी हैं, अदूरदर्शी हैं, अपरिपक्व हैं और उन्हें पद से हटा देना चाहिए, और खुद कांग्रेस नेता ये लिख रहे हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने 29 के 29 लोकसभा सीटें जीतकर ऐतिहासिक विजय प्राप्त की है। तो ये जनता का जो पत्र है जीतू पटवारी के खिलाफ और कांग्रेस के खिलाफ, क्या ये आलाकमान नहीं समझ पा रहा क्या? लाखों कार्यकर्ता जो पिछले लोकसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी में आए जीतू पटवारी के रहते हुए, क्या वो एक विरोध का पत्र नहीं था? और जब अजय सिंह राहुल भैया, पवन खेड़ा, विवेक तंखा, लक्ष्मण सिंह जैसे अनेकों नेता कार्यकर्ता जिस नेतृत्व के प्रति अपनी आस्था को वापस ले चुके हों, उसके विरोध में बात कर रहे हों, तब भी अगर कांग्रेस का आलाकमान नहीं जागता है तो ये स्पष्ट बताता है कि ना तो मध्य प्रदेश संगठन की चिंता है, कांग्रेस को जनता की चिंता नहीं थी ये तो पहले ही नहीं मालूम, पर अब कार्यकर्ताओं की भी चिंता नहीं है, ये आलाकमान के इस कान पर बंद रखने से स्पष्ट होता जा रहा है।
पत्र में यह भी लिखा है कि उनके अहंकार की वजह से कांग्रेस पार्टी से नेता छोड़कर जा रहे हैं।
देखिए, लहजे से समझ में आता है कि अध्यक्ष का अहंकार कितना है, और अहंकार तब जब लाखों कार्यकर्ता छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में आ रहे थे, तब जीतू पटवारी ने उनको मनाना भी ठीक नहीं समझा। उनकी संख्या पर वो बात करते रहे और परिणाम सबके सामने है। कांग्रेस आजाद भारत की सबसे बड़ी पराजय इस बार मध्य प्रदेश में दर्ज की है। मध्य प्रदेश में अध्यक्ष के गृह क्षेत्र का प्रत्याशी चला जाता है और कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष नोटा पर वोट मांगने की अपील करता है, इससे बुरे दिन और क्या होंगे नेहरू जी की कांग्रेस के।
आपके लिए तो कंफर्टेबल जोन है अगर जीतू पटवारी प्रदेश अध्यक्ष रहते हैं, लेकिन क्या कांग्रेस अपनी इस अंतरकलह से उभर पाएगी, आपको लगता है?
नहीं, देखिए, भारतीय जनता पार्टी अपना कंफर्ट जोन अपने कार्यकर्ता की शक्ति और संगठनात्मक क्षमताओं पर बनाती है। चूंकि लोकतंत्र में विपक्ष का भी एक स्थान है, इसलिए विपक्ष को भी मजबूत होना चाहिए और ऐसे में जब एक नाकारा विपक्ष एक नाकारा नेतृत्व में होता है तो ये चिंता का विषय सबके लिए होना चाहिए।
आशीष अग्रवाल हैं, साफ तौर पर कह रहे हैं जो कांग्रेस के अंतर्कलह है वो नहीं चाहते, वो चाहते कि विपक्ष भी मजबूत हो, लेकिन हालात ऐसे हैं कि कांग्रेस की गुटबाजी सबके सामने है। मध्य प्रदेश कांग्रेस में प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी के खिलाफ बगावत खुलकर सामने आ गई है। मामला इतना गंभीर हो गया है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी तक ये जो बगावत है या ये कहना चाहिए जीतू पटवारी से नाराजगी है, ये जा चुकी है। प्रमाण हमारे पास है, ये चिट्ठी है जो कि राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, श्रीमती सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी वाड्रा को लिखी गई है और लिखने वाले शख्स जो हैं वो खाटी कांग्रेसी हैं। पिछले 40 से 45 साल से ये कांग्रेस के लिए लगातार आ, काम करते रहे। अमिताभ अग्निहोत्री जी हैं, इन्होंने ये पत्र लिखा है। ये तमाम पदों पर रहे कांग्रेस के और लास्ट इनका जो पद था पूर्व प्रदेश प्रवक्ता का था, लेकिन जीतू पटवारी ने जब इनकी बातें नहीं सुनी या इनके सुझावों पर गंभीरता नहीं दिखाई तो इनकी बात आपस में बहस में बदली और इसके बाद इनको पद से हटा दिया गया। हालांकि एनएसयूआई में रहे, यूथ कांग्रेस में रहे, सेवा दल में रहे और इनकी चिट्ठी ये बताती है कि मध्य प्रदेश कांग्रेस में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। अमिताभ जी, आपने एक चिट्ठी लिखी है, काफी गंभीर इसमें मुद्दे आपने उठाए हैं। सबसे बड़ी बात यह कि इतना खुलकर आपने लिखा है कि जो मध्य प्रदेश कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं वो निष्क्रिय हैं, अक्षम हैं, अदूरदर्शी हैं, अलोकप्रिय हैं। इतने गंभीर आरोप आपने लगाए, इसके पीछे वजह तो होगी।
इसके पीछे देखिए वजह ये है, अलोकप्रिय इसलिए है कि जो इंदौर, आप ये पूरे प्रदेश के अध्यक्ष हो, जब इंदौर शहर में आपका लोकसभा प्रत्याशी जिसको आपने बनवाया था वही आपको छोड़ के चला गया। जब आप अपने इंदौर शहर में ही आपका प्रभाव नहीं है, आप खुद भी जो है हजारों वोटों से आप हारे हुए, तो लोकप्रिय होते तो चुनाव भी जीतते। और दूसरा ये कि आपका जो प्रत्याशी था वो छोड़ के जाता नहीं आपका, तो आपका जिले में भी प्रभाव नहीं, तो प्रदेश की तो बहुत दूर की बात है पूरी है। अदूरदर्शी इसलिए है कि मतलब आपको जिन मुद्दों के ऊपर आपको तत्काल कार्यवाही आपको करना चाहिए, उसके उन मुद्दों पे आप सुप्त अवस्था में रहते हो, और आपको जो जिलों के अंदर ग्रामीण स्तर तक इन चीजों को जो मुद्दों को ले जाना चाहिए, तो आखिर को आप क्यों नहीं ले जा रहे? तो ये तो अक्षमता भी हुई ना इसके अंदर पूरी ये है। और मेरा एक कहना और है कि कांग्रेस के अंदर जो है निष्ठावान और जो कर्मठ कार्यकर्ताओं की उपेक्षा होती है, और जो आपके मतलब जिसे कहना चाहिए पट्टावाद, पूंजीवाद और इस तरह का जो है आपका ये सारी चीजें जो है ये हावी है इसमें।
आपने दूसरा मुद्दा वही मैं पूछना उठाया कि कांग्रेस में, मध्य प्रदेश कांग्रेस में खासकर पुत्रवाद, परिवारवाद, पट्टावाद, पूंजीवाद और चापलूसवाद, ये सब चल रहा है।
ये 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 है, बिल्कुल चल रहा है, निश्चित रूप से चल रहा है। आप एक बात बताइए कि मैं आपको बता रहा हूं कि जैसे मैं अपने ऊपर नहीं कह रहा हूं, आप ये बताइए कि कोई भी चुनाव हजारों लाखों का होता है, उसमें पट्ठों ही पट्ठों पे आपको जो है आप दे देते हैं। जब सरकार बनती है कारपोरेशन आप अपने ही अपनों को दे देते हैं। कोई भी आपका अगर मतलब आपका अगर और भी चीजें होती सब अपने, तो जो आपका कार्यकर्ता जाएगा कहाँ? जो कार्यकर्ता है आपका ना तो आपको उसमें स्थानीय निकाय के चुनाव में आपको दिखता है, ना विधानसभा के चुनाव में दिखता है। जब प्रदेश की कार्य समिति बनती है तो कोटे फिक्स है पूरे कि इस नेता के इतने रख लो, इस नेता के, तो कार्यकर्ता कहाँ जाएगा? अगर मान लीजिए हम जैसे लोग, मैं किसी नेता से जुड़ा हुआ नहीं हूँ, मेरा अपना जो भी है वो मेरे को अपनी योग्यता पे, अपनी कर्मठता पे, अपने कर्म के आधार पे मेरे को मिला है। तो मैं तो इंटरव्यू के आधार पे आना पड़ा मेरे को पचास साल की सेवाओं के बाद कांग्रेस में, जो दो हज़ार अट्ठारह में मैंने कहा कि मेरा कोई नेता मेरी सिफारिश नहीं करेगा, ना मैं चाहता हूं। तो ये यहाँ पे अगर आप इस तरह का खेमेबाजी आप करोगे, पट्टावादी करोगे, पुत्रवाद करोगे, परिवारवाद करोगे, तो पार्टी कैसे चलेगी?
आपने आ, आपने ये भी लिखा कि जीतू पटवारी जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उनमें इतना अहंकार है, उनका व्यवहार ऐसा है, अहंकारवादी है, इसलिए कांग्रेस को लोग छोड़कर दूसरी पार्टियों का दामन थाम रहे हैं।
पार्टी का क्या? देखिए, उनका अहंकार का बात ये, मेरी दो तरह की उनसे बातें हुई। तो पहली बात तो ये है कि जब आप उनको मुद्दे समझा रहे हैं, मुद्दे समझना नहीं चाहते हैं, वो कहते हैं जो मैं कह रहा हूँ वही सही है पूरा, ये अहंकार हो गया। दूसरा ये है कि जैसे मान लीजिए हम लोग जो पचास के ऊपर की उम्र वाले कहते हैं पुरानी पत्तियां झड़ गई आपकी, अब नई पत्तियों को मौका होना चाहिए। तो मैंने ये कहा कि भाई नए लोग आप जोड़ कहाँ रहे हो, जो तीस तीस चालीस चालीस साल पुराने आपके साथ जो लोग हैं वही आपके निष्ठावान कार्यकर्ता हैं, जो कि पार्टी छोड़ छोड़ के विपरीत परिस्थितियों में भी नहीं गए, उनको आप कहते हो कि घर बैठ जाओ। कैसे बैठ जाओ घर आप उठा के? ये पूरा आपके पास फिर कार्यकर्ता है कहाँ पे? आप यूथ कितने जोड़ पा रहे हो आप? इसलिए आप तो, तो समन्वय जोश और होश का आपको करना चाहिए, वो आप कर ही नहीं पाए।
अच्छा,
बुजुर्ग भी जरूरी है उसके अंदर। और आपका ये देखिए, आप पार्टी में मैं खुल के बोल रहा हूँ, खड़गे साहब भी बुजुर्ग हैं, हमारी सोनिया जी भी बुजुर्ग हैं, उनका मार्गदर्शन भी चाहिए, हमारे जयराम रमेश जी भी बुजुर्ग हैं, वहां तो ये नीति नहीं लागू है। जो बुजुर्ग है उनके हमें होश की भी जरूरत है और यूथ के जोश की भी जरूरत है। लेकिन यहाँ ये कहते हैं बुजुर्गों की जरूरत ही नहीं, हमें जाओ बाहर जाओ भैया पूरे।
आप, आपने उन्हें मुद्दे बताए, नर्सिंग घोटाला बताया, व्यापम बताया, आयुष्मान घोटाला बताया, तमाम मुद्दे बताए कि इनको उठाना चाहिए, जनता के बीच ले जाना चाहिए, प्रोटेस्ट करना चाहिए, विपक्ष के नाते ये धर्म भी है कांग्रेस का। तो क्यों ये मुद्दे कांग्रेस ने नहीं उठाए या जीतू पटवारी के नेतृत्व में इनको जमीन पर इनके खिलाफ प्रोटेस्ट क्यों नहीं किया गया?
देखिए, ये यही मेरी जो है असहमति का कारण था और यही या समझ लें आप कि मेरे और पटवारी जी के मतभेद का मुख्य कारण था। मेरा कहना है कि पद रहे या ना रहे, मुद्दे उठना चाहिए अगर आप पार्टी के लिए आप वफादार हैं।
हम तो पार्टी के बाहर भी है तो भी उठाएंगे। आप पार्टी अध्यक्ष हो, आप इसको, आपके पास चार चार फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन है, आपके पास जिले हैं, आप क्यों नहीं उठा रहे हो? यहाँ पे तो शक पैदा होता है ना कि आप उठा क्यों नहीं रहे हो आप इसको, ये बताओ आप।
क्या
और आप एफआईआर पे क्यों नहीं जा रहे हो जहाँ घोटाले हो रहे हैं? आपके पास विधि विभाग है, आप कोर्ट के अंदर क्यों नहीं जा रहे हो? तो कहीं ना कहीं तो मुझे भी शंका होती है।
तो क्या लग रहा है कि जीतू पटवारी बीजेपी सरकार के साथ साठगांठ करके साठगांठ करके अपना अध्यक्ष पद बचाना चाहते?
नहीं, मैं ये मैं, मैं ये तो मैं ये तो नहीं कह सकता ना मेरे पास इसका प्रमाण है कि कोई इनकी साठगांठ है या क्या है, लेकिन मेरा ये कहना है कि मुद्दों के प्रति अगर जिस तरह से इनकी सुस्ती है उससे मुझे भी कई शंकाएं हैं कि ऐसा क्यों है, और यही मेरी और उनके बीच में असहमति का कारण है कि अगर आप मुद्दों को छोड़ दोगे तो जनता से नहीं जुड़ोगे तो आपकी दो हज़ार उनतीस में भी आपकी बीस ही सीटें आएंगी दो हज़ार अट्ठाईस में, और लोकसभा में शून्य पे ही जाओगे। मैं आपसे अभी, आप मेरी बात लिख लीजिए, ये होगा अगर ऐसी हिसाब से चलते रहेगी।
अच्छा, अच्छा, ऐसा तो नहीं कि आपसे असहमति हुई विचारों पे, मुद्दों पर, और आपको पद से हटा दिया, तो इसलिए आप इतना खुल के बोल रहे हैं, उनके खिलाफ ये आरोप लगा रहे हैं?
हाँ नहीं नहीं देखिए, मैं तो पहले भी मैंने आपको बताऊं मैं कि मैं सारे मुद्दों पे बोलता रहा हूं मैं, और जो सारी चीजों पे बोला हूं। पद अगर नहीं भी रहेगा तो भी बोलूंगा, पद रहने के बाद तो आदमी सुस्त हो जाता है। मैं पद नहीं रहने के बाद ज्यादा तेजी से बोलूंगा, ये बोल रहा हूं, क्योंकि पद मेरे पास था, आज बहुत खुल के बता रहा हूं चैनल को, मेरे ऊपर बहुत दबाव रहता था, बहुत दबाव रहता था। एक दो बार तो मेरे को स्टेज से उतार दिया गया पत्रकार वार्ताओं में, तो मैंने कहा इस्तीफा ले लो मेरे से, लेकिन मैं मुद्दे तो आप अगर मैंने दिए तो उठाते रहेंगे। तो दबाव रहता था, अब तो मैं दबाव मुक्त हूँ, अब तो खूब उठाऊंगा, जैसे व्यापम उठाया था दबाव मुक्त होके, अब दबाव, अब मेरे ऊपर ना किसी बड़े नेता का दबाव है ना कुछ है, खूब उठाऊंगा, पद रहे या ना रहे।
अच्छा, आपने जो पत्र लिखा है, जो शिकायती पत्र है आपका, जो लेटर बम इसे कहें हम, इसमें मल्लिकार्जुन खड़गे और सोनिया गांधी सबको कोट करते हुए लिखा, आपने कहा कि कांग्रेस, मध्य प्रदेश कांग्रेस के लिए भला यह हुआ कि जल्द से जल्द जीतू पटवारी को पद से हटाया जाए।
बिल्कुल इनको हटाया जाए। जब आप मुद्दों पे काम नहीं करना चाहते हो, जब आपका अपने जिले में प्रभाव नहीं है, तो आपको पूरे प्रदेश के अंदर ऐसा प्रभावशाली आपको चाहिए नेतृत्व जिसको कि कार्यकर्ताओं के साथ लेके चले, पूरे प्रदेश में उसकी पहचान हो। और इस पे मनन करो ना आपकी, आप छियासठ विधायक, तीन महीने पहले चुनाव हुआ और छियासठ में से पचास विधायकों के क्षेत्र में आप हार गए, क्यों हार गए? कोई ना कोई तो वजह होगी ना उसकी। एकदम कैसे इतने इतने वोट, और आप के ग्यारह आपके जो है कैंडिडेट है आपके जो है चार चार लाख से हार रहे हैं, तो ये तो हम यही कहेंगे कि प्रदेश नेतृत्व की अक्षमता है ये पूरा का पूरा ही। और आप अगर उसके बाद भी रखना चाहते हो तो पार्टी का तो भगवान ही मालिक है, फिर उसके बाद फिर ये है।
ठीक है, कांग्रेस नेता अमिताभ अग्निहोत्री साफ तौर पर चिट्ठी लिखकर ये मुद्दे उन्होंने उठाए कि जीतू पटवारी का अहंकार और उनकी अक्षमता, अदूरदर्शिता, इसके कारण मध्य प्रदेश कांग्रेस की ये गत हुई है। इससे पहले पूर्व नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह भी सं, एक, एक संदेश दे चुके हैं कि उन्होंने पद छोड़ा था जब पार्टी हारी थी। लक्ष्मण सिंह भी सवाल खड़े कर चुके हैं जीतू पटवारी के नेतृत्व के खिलाफ। तो ऐसे में लगातार जो है बगावत के सुर हैं जीतू पटवारी के खिलाफ तेज होते जा रहे हैं और सबका यही कहना है कि प्रदेश अध्यक्ष पद पर जीतू पटवारी गंभीरता से काम नहीं कर पा रहे हैं। कैमरामैन संजय अंकिल के साथ Satya Vijay Singh, Republic Media Network, Bhopal.
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने 29 के 29 लोकसभा सीटें जीतकर ऐतिहासिक विजय प्राप्त की है। तो ये जनता का जो पत्र है जीतू पटवारी के खिलाफ और कांग्रेस के खिलाफ, क्या ये आलाकमान नहीं समझ पा रहा क्या? लाखों कार्यकर्ता जो पिछले लोकसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी में आए जीतू पटवारी के रहते हुए, क्या वो एक विरोध का पत्र नहीं था?
Madhya Pradesh Congress में प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी के खिलाफ बगावत खुलकर सामने आ गई है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी तक ये जो बगावत है या ये कहना चाहिए जीतू पटवारी से नाराजगी है, ये जा चुकी है।
कि जब आप उनको मुद्दे समझा रहे हैं, मुद्दे समझना नहीं चाहते हैं, वो कहते हैं जो मैं कह रहा हूँ वही सही है पूरा, ये अहंकार हो गया। दूसरा ये है कि जैसे मान लीजिए हम लोग जो पचास के ऊपर की उम्र वाले कहते हैं पुरानी पत्तियां झड़ गई आपकी, अब नई पत्तियों को मौका होना चाहिए।